नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री हरि विष्णु जी, जय गणपति महाराज। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel के एक बहुत ही खास वीडियो में। वृश्चिक राशि वालों, मेरे प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और माता रानी लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि गणेश जी से दोनों हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हैं कि हे प्रभु, हे माता रानी, आप किसी को भी उदास मत रखना, किसी को भी नाराज मत रखना, खासकर उन लोगों को जिन लोगों का पहले और आखिरी उम्मीद केवल आप पर हो। आप सभी का भला करना और सभी को खुशहाल रखना। प्रभु मेरी आपसे बस इतना ही अनुरोध है। दोस्तों, अब आप लोग हो जाइए तैयार, क्योंकि धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी के आशीर्वाद से बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। बता दे कि दो बड़ा शुभ समाचार आपका बेसब्री से इंतजार कर रही है। बस आप मेरे द्वारा बताए गए कुछ विशेष बातों को ध्यान में रख लेना, आप बन जाओगे करोड़ों के मालिक। जी हां, क्योंकि आज आपको बहुत बड़ा खजाना मिलने वाला है। दोस्तों, मुबारक हो, पवन पुत्र हनुमान जी चले आपकी राशि में। अब आप बैठे बैठे राजा बन जाओगी। लेकिन यह दो बड़ी गलती भूल से भी मत करना, नहीं तो जिंदगी भर बैठकर पछताओगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि प्रभु पवन पुत्र हनुमान जी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में महाचमत्कार होगा। जी हां, क्योंकि दोस्तों अब वह आपकी राशि में जाने वाले ही, जी हां, आपकी जीवन में बहुत बड़ा बदलाव करेगा। दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, खुशखबरी सुनकर आपको बहुत बड़ा झटका लगेगा। जी हां, और आप मन ही मन भगवान जी से, ऊपर वाले ईश्वर जी से गुहार लगाएंगे और मन ही मन कहेंगे कि किस्मत तो हमारी भी अच्छी थी, लेकिन हम सही समय पर सही डिसीजन नहीं ले पा रहे थे, सही से कार्य नहीं कर पा रहे थे। जी हां, आपको यह जानकर बहुत ही खुशी होगी कि भगवान पवन पुत्र हनुमान जी चले आपकी राशि में। जी हां, आपकी राशि वालों का भाग्य उदय होना तय हो चुका है। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखिएगा, भगवान ने सभी को हीरा बनाया है, लेकिन चमकता वही है, निखरता वही है जो लोग जितना घिसता है। अगर आप मेहनत करते करते बिखरने गोगी, तब समझ लेना कि समय आ गया है निखरने का। जी हां, उस समय समझ जाना कि जिंदगी आपकी बदलने वाली है। जी हां, याद रखिएगा, जीवन में जो भी होता है वो अच्छे के लिए ही होता है, आपकी भलाई के लिए ही होता है, क्योंकि भगवान कभी नहीं चाहती है कि उनका भक्तों कभी भी दुख तकलीफ में हो, कभी भी परेशानी में हो। भगवान ईश्वर आपको हमेशा बेहतर देने की कोशिश करता है, लेकिन कुछ लोगों को लगता है कि भगवान सिर्फ हमें ही यह दुख तकलीफ, यह परेशानी दे रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपने देखा होगा फिल्मों में अक्सर कठिन रोल हीरो को ही मिलता है। ठीक उसी प्रकार अगर आपके दिल में समस्या, परेशानी, दुख तकलीफ आ रही है तो समझ जाना कि आप हीरो बनने वाले हो।
जी हां, बात समझ आई हो तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में कहिएगा गुरुजी आप बिल्कुल सही बोल रहे हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते ही जानते हैं कि पवन पुत्र हनुमान जी चले आपकी राशि में तो आपकी राशि वालों की जीवन में कौन कौन से परिवर्तन करेंगे, यह सब जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, लेकिन उससे पहले यहां पर जितने भी पवन पुत्र हनुमान जी की सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें और नीचे कमेंट बॉक्स में जय हो पवन पुत्र हनुमान जी जरूर लिखिए। और हां, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, इससे आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों, आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा बदलाव होगा। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि इसे कहते हैं नसीब। जी हां, काश ऐसी नसीब सबकी होती। प्रभु दोस्तों, अब आपको एहसास होगा कि भगवान के घर देर है लेकिन अंधेर नहीं। जो चाहिए दिल खोलकर मांग लेना, भगवान अब आपकी सुनेंगे भी और आपको जो जो चाहिए वह देंगे। जी हां, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपको बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरी मिलेगी, बहुत बड़ी बड़ी सफलताएं प्राप्त होगी। जी हां दोस्तों, अगर आप थंबनेल देखकर वीडियो में आए हैं तो दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर इस वीडियो को आप अंत तक नहीं देते हैं, वीडियो को मिस करते हैं या थोड़ा सा भी स्किप करते हैं, तो आप आज नहीं बल्कि पूरा जीवन भर पछताओगे। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों आपका एक नया जीवन शुरू होने वाला है, आपकी जीवन की एक नई दौर शुरू होने वाली है। जी हां, जो कि दोस्तों बिना मांगे ही अब आपको सब कुछ मिलेगा। जी हां दोस्तों, भगवान की महिमा अपरंपार है। आपके मन में क्या चल रहा है, भगवान वह सब कुछ जानते हैं। आपने किस चीज के लिए कितना मेहनत की है, किस चीज के लिए आपने कितना सब्र किया है, वह सिर्फ आप और ऊपर वाला भगवान जानता है। किसी को भी कुछ भी बताने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जिसको जानना रहता है वह जान जाता है। दोस्तों याद रखिएगा, जिंदगी के रस में जो लोग आपको दौड़कर नहीं हर पाते, वही लोग आपको तोड़कर हराने की कोशिश करते हैं। इसलिए नकारात्मक भरे लोगों से दूर रहने की कोशिश करें। जी हां दोस्तों, आज की संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर पर आधारित है, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए गा, कंप्लीट देखिएगा। दोस्तों बधाई हो, आपकी जिंदगी में वह ऐतिहासिक बदलाव करेगा जो कि आज से पहले नहीं हुआ था। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि अब आपके जीवन से गरीबी और दुख दर्द का विनाश होगा। जी हां दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए तैयार रहना, क्योंकि इतिहास की सबसे बड़ी खुशखबरी आपके घर आने वाली है। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि मनुष्य के जीवन में खुशियां आती जाती रहती हैं। कभी उन्हें बड़ी मात्रा में धन दौलत की प्राप्ति होती है तो कभी उन्हें मायूसी का सामना करना पड़ता है।
जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि आज का यह समय आपके लिए बहुत ही विशेष रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों अब आपके ऊपर भगवान बालाजी का विशेष कृपा होने वाले हैं। जी हां दोस्तों दोस्तों आपको कुछ ऐसे संकेत मिलेंगे और दोस्तों अगर आप उन संकेतों को समय रहते पहचान लेंगे, समय रहते समझ लेंगे, तो दोस्तों आपको अपने जीवन काल में वह सभी सुख प्राप्त होने लगेगा जिसकी आपने कल्पना की थी। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें कि यह शुभ संकेत भगवान बालाजी आपको देने वाले हैं। जी हां, और इतनी बड़ी खुशखबरी, इतनी बड़ी रकम पाकर आप भगवान को भी शुक्रिया अदा करो कि भगवान को भी धन्यवाद करोगी। जी हां दोस्तों, मैं पूरी गारंटी के साथ लिख कर देता हूं कि इससे बड़ी खुशखबरी आपको आज तक नहीं मिला होगा। जी हां, खुशखबरी बहुत ही बड़ी, बहुत ही भयानक है, जो कि आप मालामाल हो जाओगे। जी हां दोस्तों, इसे आप हल्के में मत लीजिएगा, क्योंकि इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से हम आपको वह सभी रहस्य बताने वाले हैं जिसे आप अभी तक अनजान हैं, आपको अभी तक उसके बारे में पता नहीं है। यह सभी जानकारियां प्राप्त करने के लिए वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको उस संपूर्ण जानकारियां देंगे जिन्हें जानना आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। जी हां, कि आज आपके जीवन में कौन-कौन से बदलाव होंगे, कौन-कौन से परिवर्तन होंगे, आपके व्यापार, व्यवसाय, कैरियर, बिजनेस, लव लाइफ, स्वास्थ्य, आपके पारिवारिक माहौल में, दैनिक दिनचर्या में व आपके अन्य सभी स्तरों में सब कुछ विस्तार से बताएंगे। इसे एकदम अंत तक देखिएगा। धन्य हो प्रभु, आप और आपकी लीला आज तक किसी ने नहीं समझ पाया। प्रभु आपने बहुत बड़ी खुशखबरी दे दी। जी हां दोस्तों, खुशखबरी सुनकर आपके अंदर फूले नहीं समाएंगे और आप खुशी से नाचने लगोगे। जी हां दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में चमत्कार नहीं देखा तो देख लो, इतना बड़ा चमत्कार होगा कि आपका भी होश उड़ाकर रख देगा। जी हां दोस्तों, बिल्कुल भी मजाक समझने की गलती मत करना। अगर यह भविष्यवाणी सच नहीं हुआ तो आज के बाद हम भविष्यवाणी ही करना छोड़ देंगे। जी हां, किसी ने भी मेरी भविष्यवाणी को गलत साबित कर दिया तो उन्हें हम मुंह मांगा इनाम देंगे, क्योंकि दोस्तों संपूर्ण वीडियो ग्रह गोचर के आधार पर निर्मित किया गया है जो कि सटीक है। इसलिए आज की यह वीडियो जो भी भक्त शुरू से लेकर एकदम अंत तक देख लेना और सभी बातों को कान लगाकर ध्यान से सुन लेगा तो दोस्तों उन्हें भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश जी का आशीर्वाद प्राप्त करने से कोई नहीं रोक पाएगा। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों हम आपको आज की इस वीडियो में कुछ अलग बातें बताएंगे, कुछ अलग जानकारी देंगे जो कि सबसे हटकर होगी। जी हां दोस्तों, देखिए दोस्तों, भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों एक साथ आपकी कुंडली में जाने वाले हैं और वह बहुत बड़ा चमत्कार करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश जी एक ही बात कहते हैं कि तू करता वही है जो तू चाहता है, मगर होता वही है जो मैं चाहता हूं तो वह कर, जो मैं चाहता हूं फिर देखा होगा वही जो तू चाहता है। खाने का तात्पर्य है कि सब कुछ भगवान के ऊपर छोड़ दीजिए और भगवान जैसा कहते हैं वैसा करिए। अगर आप भगवान के कही हुई बातों पर चलेंगे तो आप फायदे में रहेंगे। जी हां, आप अपने जीवन में कितना भी मेहनत कर लो, कितना भी जोर लगा लो, लेकिन भगवान के बिना कुछ नहीं होगा। जी हां, हर एक काम करने से पहले भगवान का नाम लो, काम होने के बाद भगवान का नाम लो। भगवान सभी लोगों को सहारा नहीं देते हैं, वह उन्हीं लोगों को सहारा देते हैं, उन्हीं लोगों को मदद करती है जो लोग खुद से ज्यादा विश्वास भरोसा भगवान पर करते हैं। याद रखिएगा, भगवान पर भरोसा करोगे तो आपका भरोसा, आपका विश्वास कभी टूटेगा नहीं। और अगर लोगों पर विश्वास करते हैं तो एक न एक दिन उसे भरोसे को लोग तोड़ देगा। बात समझ आई हो तो आज से ही भगवान को अपने जीवन में शामिल कर लो और लोगों पर नहीं, भगवान पर भरोसा करना शुरू कर दो। फिर देखना आपका सब काम अपने आप ही बनने लगेगा। जी हां दोस्तों, पवन पुत्र हनुमान जी चले आपकी राशि में तो सबसे पहले आपके करियर में लाभ देखने को मिलेगा और दूसरे नंबर में आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में सुधार होगा। जी हां, जिन जातकों के घर में लड़ाई झगड़ा, कलह क्लेश, वाद विवाद बार बार होते रहता था, उन सभी के जीवन में इस तरह की समस्याओं से छुटकारा मिलेगा और फिर से आप सभी के जीवन में खुशियां आने वाली हैं। जी हां, पवन पुत्र हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके लिए सकारात्मक परिणाम लेकर आएगा। और संपत्ति संबंधित मामलों में अगर कोई समस्या है तो आप किसी अनुभवी व्यक्ति से बातचीत कर सकते हैं, तभी आपको उसे समस्या का समाधान मिल पाएगा। नौकरी या किसी काम को लेकर परेशान चल रहे हैं तो उन्हें कोई पवन पुत्र हनुमान जी के आशीर्वाद से खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। जी हां, आज आप दोस्तों भगवान ब्रह्मा विष्णु महेश जी के आशीर्वाद से आपके चारों ओर का वातावरण खुशनुमा रहेगा। जी हां, आज आप पूरे दिन का आनंद लेंगे, हर एक पल का मौज उठाएंगे आप, क्योंकि आज पूरा दिन एक के बाद एक खुशखबरी मिलती रहेगी। लेकिन जो लोग अपने घर से दूर रहकर कोई बिजनेस, कोई व्यापार करते हैं, उन्हें आज के दिन सतर्क रहना होगा, क्योंकि लेन देन के मामले में आज आपसे कोई गलत ही हो सकती है, जिससे आज आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए समय से पहले ही हम सभी को सचेत कर रहे हैं कि सावधान रहें, सतर्क रहें। देखिए दोस्तों, आज आपको कोई आवश्यक सूचना सुनने को मिल सकता है, जिससे आप तुरंत आगे ना बढ़ाएं।
जी हां, उसे पर अच्छी तरह से सोच विचार कर ले, पूरी फैमिली एक साथ मिलकर उसके बारे में डिस्कशन कर ले, अच्छे से बातचीत कर ले, तभी उसे आगे बढ़े तो यह आपके लिए बेहतर रहेगा। क्योंकि बिना सोचे समझे अगर आप आगे बढ़ते हैं तो नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। जी हां दोस्तों, बता दें कि आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप एकदम आश्चर्यचकित हो जाएंगे। जी हां, बस आप भगवान के दिए गए संकेत को अच्छे से समझ लो, क्योंकि इस समय भगवान के संकेत को सिर्फ समझना है। मेरे प्यारे मित्रों, अब आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि अब आपको अपने सारे किए गए कर्मों का फल मिलने वाला है। मेरे प्यारे मित्रों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप बहुत ही भाग्यशाली इंसान हैं, जो कि ऐसा चमत्कार आपकी जिंदगी में हो रहा है। सभी के जीवन में ऐसा चमत्कार नहीं होता है, मात्र ही कुछ ऐसे गिने चुने लोग होते हैं जिनके जीवन में ऐसी घटना होती है, ऐसा चमत्कार होता है। दोस्तों, बता दें, ऐसा चमत्कार इस दिव्य शक्ति ने किया है। इसलिए एकदम शांति मन से वीडियो को पूरा अंत तक देखना, क्योंकि अब आपको सभी चीजों से राहत मिलने वाली है। जी हां, क्योंकि अब आपके साथ यह दिव्य शक्ति घूम रहे हैं। आपकी किस्मत का पासा पलट चुका है, भगवान का सीधा आशीर्वाद मिलने वाला है। दूसरों के जीवन में फैलाया गया प्रकाश हमारे जीवन को स्वतः ही रोशन कर देता है। इसलिए मेरे प्यारे मित्रों, जब भी किसी के मदद करने का अवसर प्राप्त हो, मौका मिले तो उनकी मदद जरूर करनी चाहिए। हमेशा दूसरों को अच्छी सलाह दें, हमेशा दूसरों को खुशियां प्रदान करने की कोशिश करें। देखिए दोस्तों, यदि आप सच्चे मनोभाव से दूसरों को खुशियां प्रदान करते हैं तो आपका जीवन अपने आप ही खुशहाल हो जाएगा, क्योंकि जो हम दूसरों को देते हैं वही हमारे जीवन में लौटकर आता है। यदि हम एक दूसरे को सुख देंगे तभी हमारे जीवन में सुख शांति आएगी, और यदि हम एक दूसरे को दुख देंगे तो भगवान भी हमें दुख ही देंगे, क्योंकि वही शुद्ध मूर होकर लौटती है। देखिए दोस्तों, सत्य और अच्छाई कभी भी भीड़ के साथ नहीं चलती है, और यह हमेशा अकेले ही और भगवान की कृपा से चलते हैं। इसलिए अच्छे चरित्र, अच्छे लक्ष्य और अच्छे विचार वाले लोग हमेशा याद किए जाते हैं, और ऐसे लोगों के ऊपर भगवान की विशेष कृपा हमेशा बनी रहती है। जी हां, ऐसे लोगों के लिए भगवान हमेशा तैयार रहते हैं और जरूरत पड़ने पर भगवान ऐसे लोगों को मदद भी करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि करता करें ना कर सके, शिव करे सो होए। तीन लोक नौ खंड में शिव से बड़ा ना कोई। दोस्तों, जीवन में जो भी कुछ होता है सब ईश्वर की मर्जी से होता है। ईश्वर से ही दिन है, ईश्वर से ही रात है। और यह बात यदि आप मानते हैं तो वीडियो को लाइक करेगा और नीचे कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा। देखिए दोस्तों, सितारे कहते हैं कि आज के दिन आपकी आर्थिक स्थितियों में सुधार देखने को मिलेगा।
धन की आगमन अच्छी खासी होने वाली है और यदि आप अपने साथ साथ अपने परिवार वालों को सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी करते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, एक दूसरे के लिए आप खर्च करते हैं, यह कहीं ना कहीं आपके लिए खुशी का विषय रहेगा और इससे आपको प्रसन्नता का अनुभव भी होगा, क्योंकि इस राशि की जो लोग होते हैं दूसरों की खुशी में ही खुश रहना पसंद करते हैं। यानी कि एक प्रकार से यूं कहें कि दूसरों की खुशियों से उन्हें खुशी मिलते हैं। इस समय अवधि में आपके हाथों से कोई बड़े शुभ कार्य होते हुए नजर आएंगे। अपने धन का संचय कैसे करें, यह हुनर आज के दिन आपको सिखाना चाहिए और इस हुनर को सीख कर आप अपने धन को भी बचा सकते हैं, अपने धन को सही जगह में लगा सकते हैं। इसी के साथ हम आपको बता दें कि इस समय अवधि में तनाव का दौर अभी आपके जीवन में बरकरार बनी रहेगी। आपको शांति दिमाग से कार्य करना होगा। लड़ाई झगड़ा वाद विवाद की स्थिति से अब भी आपको संभाल कर रहना होगा। लड़ाई झगड़ों से अभी आप दूर ही रहे तो यह आपके लिए बेहतर होंगे। इस समय अवधि में घर परिवार का सहयोग व सपोर्ट बना रहेगा। माता पिता के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में ही लगातार तरक्की करेंगे और दिन ब दिन आप आगे बढ़ेंगे। आज लंबे समय से जो चले आ रहे हैं, चाहे लड़ाई हो, झगड़ा हो या फिर कोई अन्य मामला है, तो आज के दिन बहुत सभी मामला सुरक्षा हुआ नजर आएगा। हो सकता है कि कल बहुत देर हो जाए, इसलिए सभी मसले को आज ही सुलझा लें तो यह आपके लिए बेहतर होंगे। आज के दिन चुप रहना ही बेहतर रहेगा, क्योंकि लड़ाई झगड़ों की स्थिति पुराने बटन विवादों को समाप्त कर दें, पर एक नए जीवन की शुरुआत करें तो यह बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों, अब ऐसा परिवर्तन होगा आने वाले अगले 24 घंटे में जो कि आपकी जिंदगी को पूर्ण रूप से बदल कर रख देगा। दोस्तों, भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आप अपने जीवन में चाहे कितने भी मुसीबत झेल रहे हो, उनका अब अंत होना सुनिश्चित हो गया है। जी हां दोस्तों, अब आपकी आर्थिक जीवन में अचानक से बदलाव होता हुआ दिखाई देने वाले हैं। अब आपके सामने ऐसे राह अचानक से उत्पन्न होंगे जिन पर चलने से आपका भाग्य उदय होने लगेगा तथा आपका किस्मत हीरे के समान चमकता हुआ दिखाई देगा। जी हां दोस्तों, यदि आप अपने जीवन में बुरे ग्रह दोषों से झो रहे हैं तो अब आप निश्चित हो जाइए, आपके जीवन में जितने भी ग्रह और बुरे दोष चल रहे हैं, बुध और शुक्र अब उनका अंत करने वाले हैं। जी हां दोस्तों, वीडियो बहुत खास है। सामान्य ग्रह गोचर के आधार पर आज के वीडियो का निर्माण हुआ है। अनुरोध करेंगे अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर तीन जगहों से भारी धन लाभ होगा।
जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, मनुष्य के जीवन में ग्रहों के गणनाओं के अनुसार कई प्रकार के महत्वपूर्ण घटनाएं जीवन में होती रहती हैं। ऐसे में ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भविष्य में होने वाली विभिन्न घटनाओं का आकलन करके मनुष्य के जीवन में ये सब घटनाएं हैं, उन्हें और ज्यादा शुभ बनाया जा सकता है। और जो कि कुछ ऐसी घटनाएं हैं मनुष्य को व्याकुल कर सकता है, इंसान को परेशान कर सकता है। तो दोस्तों, आप इस स्थिति में कुछ उपायों को करके, कुछ सावधानियों को बरत कर आप अपने जीवन को पूर्ण रूप से बदल सकते हैं और आने वाले समय को महत्वपूर्ण लाभप्रद बना सकते हैं। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आने वाली अगले 24 घंटे के अंदर आपकी जिंदगी में कुछ ऐसी घटनाएं घटित होने वाली हैं जिससे कि दोस्तों आपको तीन जगहों से भारी धन लाभ होगा, तीन बड़ी खुशखबरी मिल सकता है। जी हां दोस्तों, दोस्तों ज्योतिष गणनाओं के अनुसार ग्रहों की राशियों में परिवर्तन होने की वजह से तथा कई शुभ क्रियाकलापों की वजह से आप अपने जीवन में लाभ की प्राप्ति आसानी से भी कर सकते हैं। दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि आपका आने वाला समय कैसा रहने वाला है। आज की यह वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि ज्योतिष घटनाओं के अनुसार हम आपको बताने वाली आज आपके जीवन में कौन सी घटनाएं घटित होने वाले हैं और किस प्रकार से धन की देवी माता रानी लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकती है, ताकि आपके घर में धन दौलत की प्राप्ति हो और माता रानी लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके घर धन धन की बरसात होती रहे। किस प्रकार से रुपए पैसे में बढ़ोतरी हो सके, सारा चीज बताएंगे। वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों। तरक्की के घोड़े पर सवार हुई आपकी किस्मत, अब यह आपको राजा बनाकर ही छोड़ेंगे। जी हां दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, आपके कुंडली में दो बड़े राज्य योग और दो बड़े धन योग का निर्माण होने जा रही है। जी हां दोस्तों, यह दो राजयोग आपके जीवन में बहुत बड़ा परिवर्तन करने जा रहे हैं। और दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अंतरिक्ष के कई ग्रह अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं। जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें, मंगल का राशि परिवर्तन हो चुका है, बुध का राशि परिवर्तन हो चुका है और यहां तक गुरु शुक्र भी अपना बड़ा राशि परिवर्तन कर चुके हैं। तो दोस्तों, इतने सारे ग्रह अपना अपना राशि परिवर्तन कर चुके हैं और यह परिवर्तन आपके लिए बहुत ही शुभ साबित होने वाला है। जी हां दोस्तों, दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बताना चाहेंगे, जब जब ग्रहों में राशि का परिवर्तन होता है तब तब हमारे जीवन में बदलाव होते हैं। ग्रहों में अगर राशि का परिवर्तन ठीक ठाक है तो हमारा जीवन सही तरीके से चलता है और सही तरीके से व्यतीत होता है।
ग्रहों की चाल अगर सही हो तो इंसान को कम मेहनत में ही बड़ी सफलता मिलने लगती है, और अगर ग्रहों की चाल सही ना हो तो इंसान लाख प्रयास करता है, लाख कोशिश करता है, फिर भी उन्हें अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते हैं, मेहनत के अनुसार फल नहीं मिलता है। जी हां दोस्तों, इन सभी का मुख्य कारण होता है ग्रहों की चाल। लेकिन इस बार ग्रहों की चाल काफी शुभ नजर आ रही है और इसका सकारात्मक असर आपके जीवन में पड़ने वाला है। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे का संपूर्ण भविष्यवाणी आज की इस वीडियो में होने वाला है और 100% सटीक जानकारी हम आपको देने वाले हैं। देखिए दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर अंतरिक्ष के ग्रह गोचर और आपकी किस्मत कुछ ऐसा रंग रूप दिखाने वाले हैं जिससे आपको अनुभव होगा कि मान लीजिए आपका किस्मत तरक्की के घोड़े पर सवार हो चुकी हो। जी हां दोस्तों, क्योंकि दोस्तों कामयाबी ही कुछ ऐसी मिलने वाली है जिससे आपके आस पड़ोस में, गली मोहल्ले में जो लोग आपसे जलते थे, बोलो और जल जल कर खाक होने वाले हैं। जी हां दोस्तों दोस्तों जानकारी के लिए हम आप सभी को बता दें कि जिंदगी जीने का असली मजा अब आने वाला है। जी हां दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना, जिंदगी में यह मायने नहीं रखता है कि आपने अपनी जिंदगी को कितना जिया, बल्कि मायने यह रखता है कि आप अपने जीवन में कितना खुश रहे। क्योंकि दोस्तों, यह जिंदगी चार दिनों की जिंदगी है। इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा कि आप किस जिंदगी की गाड़ी किसी गलत आदमी की हाथ में ना लग जाए। जी हां दोस्तों, गलत संगति से, गलत लोगों से दूर ही रहिएगा, यह आपके लिए बेहतर रहेगा। आप उसके साथ जरूर रहिए जिनका तबीयत खराब हो, लेकिन उनके साथ कभी मत रहिए जिनका नियत खराब हो। जो कि खराब तबीयत पुनः ठीक हो सकता है, लेकिन खराब नहीं है, न कभी ठीक होगा और न दूसरों को ठीक रहने देगा। क्योंकि दोस्तों, ऐसे लोग न कभी जीवन में आगे बढ़ पाते हैं। आज का दिन आपके लिए आनंदमय रहने वाला है। आपके परिवार में छोटे बच्चे आपसे किसी चीज को लेकर जिद कर सकते हैं। आपकी खर्च करने की आदत को लेकर समस्या आएगी, क्योंकि आपके काम लटकेंगे। आप अपने धन को संचय करने को लेकर प्लानिंग करें। परिवार में किसी सदस्य को नई नौकरी की प्राप्ति हो सकती है। आपको अपनी सेहत में गिरावट महसूस हो तो आप समय रहते डॉक्टरी परामर्श न लें, नहीं तो आपकी समस्या बढ़ सकती है। आप किसी से कोई वादा बहुत ही सोच विचार कर करें। आज का दिन राजनीति में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहने वाला है। अपने जीवन साथी को लेकर किसी रोमांटिक डेट पर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं। आप किसी काम को लेकर जल्दबाजी न दिखाएं। आपको किसी गलती के लिए कार्य क्षेत्र में अपने अधिकारियों से डांट खानी पड़ सकती है। आपका मन किसी काम के पूरा न होने से थोड़ा परेशान रहेंगे।
आप अपने मित्रों के साथ किसी पार्टी को करने की योजना बनाएंगे। आपके पिताजी आपसे बिजनेस को लेकर कुछ बातचीत कर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। जीवन साथी का आपको भरपूर साथ मिलेगा। आप किसी महत्वपूर्ण काम को लेकर योजना बनाएंगे और संतान आपकी उम्मीदों पर खरी उतरेगी। आपके किसी मित्र की सेहत आपको परेशान करेगी। आप अपनी पारिवारिक समस्याओं को लेकर कुछ उलझन में रहेंगे। आपका निर्णय लेने की क्षमता बेहतर रहेगी। आपको किसी काम के पूरा होने से खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। जो लोग सिंगल हैं उनकी उनके साथी से मुलाकात हो सकती है। आज का दिन आपके लिए मान सम्मान में वृद्धि लेकर आने वाला है। आपके कामों की गति थोड़ा तेज रहेगी, जिसे देखकर परिवार के सदस्यों को खुशी होगी। आपकी किसी नई नौकरी की प्राप्ति होने से माहौल खुशनुमा रहेगा। पारिवारिक समस्याओं को आप मिल बैठकर दूर करने की योजना बनाएं तो आपके लिए बेहतर रहेगा। आपका किसी प्रॉपर्टी को लेकर वाद विवाद खड़ा हो सकता है। पिताजी आपसे किसी बात को लेकर नाराज रहेंगे। माताजी से कोई जिम्मेदारी मिल सकती है। आज का दिन आपके लिए मिला जुला रहने वाला है। आपको अपने कामों को लेकर सावधान रहने की आवश्यकता है। बिजनेस के मामले में आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा और आपको किसी योजना का पूरा लाभ मिलेगा। आपको अपने कामों पर पूरा भरोसा रखने की आवश्यकता है। आपको अपने किसी मित्र की कोई बात बुरी लग सकती है। आपके शत्रु आपके कामों में रोड़ा अटकाने की कोशिश करेंगे। आपकी कोई मन की इच्छा पूरी होने से परिवार में किसी पूजा पाठ आदि का आयोजन हो सकता है। विद्यार्थी किसी प्रतियोगिता में भाग ले सकते हैं। आज का दिन आपके लिए अनुकूल रहने वाला है। आप अपने मित्रों के साथ किसी पार्टी को करने की योजना बना सकते हैं। कार्य क्षेत्र में आपके प्रयास बेहतर रहेंगे। आपको अपनी वाणी और व्यवहार पर संयम बनाए रखना होगा। ससुराल पक्ष के किसी व्यक्ति से यदि आप कोई मदद मांगेंगे तो वह आपको आसानी से मिल जाएगी। आप किसी काम को लेकर जल्दबाजी दिखाएंगे तो उसमें आपसे कोई गड़बड़ी हो सकती है। आपके घर किसी अतिथि का आगमन हो सकता है। आज का दिन आपके लिए सुखमय रहने वाला है। परिवार में किसी शुभ व मांगलिक कार्यक्रम का आयोजन कर सकते हैं, जिसमें परिवार के सभी सदस्य प्रसन्न रहेंगे। जीवन साथी के साथ आप कुछ मौज मस्ती भरे पल व्यतीत करेंगे, जिनके लिए आप उन्हें कहीं बाहर लेकर जा सकते हैं। आपको अपनी संतान की फरमाइश पर किसी नए वाहन की खरीदारी करना अच्छा रहेगा। आपके जीवन में उत्साह भरपूर रहेगा। आपका काम पूरा होने से आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आज का दिन आपके लिए खुशियां लेकर आने वाला है। आप अपनी आय को ध्यान में रखकर व्यय करेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा।
आपको कुछ नए कामों को करना बेहतर रहेगा। आप अपने सहयोगियों से किसी मन की बात को लेकर बातचीत कर सकते हैं। आप किसी काम को लेकर जल्दबाजी न दिखाएं और आप अपने खानपान पर नियंत्रण रखें, नहीं तो आपको कोई पेट से संबंधित समस्या होने की संभावना है। आप अपनी दिनचर्या पर पूरा ध्यान दें, क्योंकि आप काम पर अधिक ध्यान देंगे, जिस कारण आप आराम के लिए भी समय नहीं निकाल पाएंगे। आज का दिन आपके लिए उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। आपके परिवार में किसी नए मेहमान का आगमन हो सकता है, जिससे आप फूले नहीं समाएंगे। बिजनेस में अगर कोई प्रोजेक्ट यदि रुका हुआ था तो उसकी शुरुआत हो सकती है। आपको किसी काम को लेकर मेहनत अधिक करनी होगी। आप अपने घर के रेनोवेशन पर भी अच्छा खासा धन खर्च करेंगे। आपका किसी मांगलिक कार्यक्रम में सम्मिलित होने का मौका मिलेगा। आप परिवार के सदस्यों के साथ किसी सांस्कृतिक उत्सव में सम्मिलित हो सकते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन खर्चों से भरा रहने वाला है। आपका कोई काम लंबे समय से रुका हुआ था तो उसके पूरा होने की संभावना है। आपको अपनी तरक्की की राह में आ रही बाधाओं को दूर करना होगा। माता पिता की सेवा के लिए भी आप कुछ समय निकालेंगे। आप अपने जीवन साथी के लिए कोई उपहार बहुत ही सोच समझकर लाने की आवश्यकता है, क्योंकि इसका असर आपकी जेब पर पड़ेगा। जो जातक सरकारी नौकरी की तैयारी में लगे हैं, उन्हें कोई मेहनत करने की आवश्यकता है। कुंभ राशि के जातकों को वाहन बहुत ही सोच विचार कर चलाने की आवश्यकता है। आपके जीवन में खुशियां रहेंगी, लेकिन आपको उनके लिए समय निकालना होगा। आप संतान के कामों का पूरा सहयोग देंगे और आपकी यदि किसी से कहां सुनी हो तो आप उसमें कुछ बहुत ही सोच विचार कर बोले। आपको अपने परिवार में किसी सदस्य से कोई सलाह लेनी पड़ सकती है। पारिवारिक बिजनेस में आपको अपने कामों को लेकर यात्रा पर जाना पड़ सकता है। आज का दिन आपके लिए परोपकार के कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने के लिए रहेगा। आपकी धार्मिक कार्यों के प्रति रुचि बढ़ेगी और आपको बिजनेस में भी मन मुताबिक लाभ मिलेगा, लेकिन आपको संतान की संगति पर आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। पारिवारिक जीवन में आपसे तालमेल बेहतर रहेगा।